करेले की रेसिपी कौन कौन से लोगों को पसंद नहीं है, बिल्कुल भी सच बताना। अगर आपको भी करेले की रेसिपी पसंद नहीं है, वो भी कड़वा लगने के कारण तो आज से ये गलतफहमी बिल्कुल भी छोड़ दे और जब भी आप मार्केट जाएँगे तो करेले को ढूंढ ढूंढ के लाएँगे और बच्चे बड़े ये सभी को पसंद आने वाले हैं। ऐसी आज मैं इसे बनाने का तरीका बताऊँगी, वो भी सिंपल तरीके से, और ना ही ऊपर के ये इसके छिलके हटाएँगे और ना ही इसके बीज, पूरा टोटल यूज करने वाली हूँ आज मैं करेले को। तो इसके लिए मैंने करेले को अच्छी तरह से गोल गोल कट्स कर लिया है। ये देखिए, आपको भी थोड़े पतले पतले आकार में गोल गोल कट्स कर लेना है। ये मैंने दो करेले को कट्स किया है और बाकी सभी को छोड़ दिया है। और अगर आपके करेले ज़्यादा ही कड़वे लगते हैं तो आपको करेले को थोड़े बड़े बड़े चुनने हैं। और करेले के कड़वापन को कम करने के लिए मैंने डाला है इसमें प्याज। जी हाँ दोस्तों, आपको प्याज इस्तेमाल करना है। अगर आप दो करेले ले रहे हैं तो आपको एक प्याज अच्छे तरह से कट्स करके डालना है। इससे क्या होगा, करेले के जो कड़वापन है वो बिल्कुल ही भी गायब हो जाएँगे और इसका टेस्ट और भी बढ़ जाने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को। तो इसके लिए सबसे मैंने पहले कढ़ाई गर्म करने के लिए रख दिया है। इस रेसिपी में बहुत ही कम तेल सोखने के लिए आपको कढ़ाई बिल्कुल ही अच्छी तरह से गर्म करने पड़ेंगे और जो तेल डाले ना, तेल भी अच्छी तरह से गर्म होने चाहिए। इससे क्या होंगे, ये रेसिपी में बिल्कुल भी कम तेल सोखेंगे। इसे अच्छी तरह से ये देखिए मैंने करेले को डाल दिया है। सबसे पहले आपको करेले को डालना है और अच्छी तरह से लगातार इसे भूनते रहना है। अच्छी तरह से आधे पकने पर इसे लगातार आप चलाते हुए भूनें ताकि इसमें जितने भी है चारों तरफ से अच्छी तरह से भुनाई हो, एक साइड से बिल्कुल भी नहीं पके और चारों तरफ से अच्छी तरह से पकने लगे। दो से तीन मिनट इसे ऐसा करने से उसके बाद आपको ये देखिए थोड़े से अंतर लग रहे होंगे आपको करेले में, और बीज का मैंने टोटल ही यूज किया है। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें। और फिर मैंने उसको डाला है उसमें नमक, स्वाद अनुसार आपको नमक डालना है। नमक डालने से क्या होगा, ये जो कड़वापन की जो शिकायत है वो बहुत ही कम आएगी, इसीलिए आपको नमक पहले ऐड कर देना है और अच्छी तरह से इसे क्रिस्पी होने तक भूनते रहना है लगातार चलाते हुए। फिर आपको डाल देने हैं थोड़ी सी हल्दी, और हल्दी डालने के बाद फिर से अच्छी तरह से आप फिर से चलाते रहें लगातार। और अभी प्याज वगैरह कुछ भी मैंने नहीं डाला है। इसे अच्छी तरह से भूनने के बाद अब मैं ऐड करने वाली हूँ इसमें प्याज। जी हाँ दोस्तों, और करेले की मैंने एक और भरवा करेले की रेसिपी डाल रखी है, उसे आप ज़रूर देखें। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटे अंदाज में मैंने उसे बनाया है, आप उसे जाकर ज़रूर वॉच करें। और फिर मैंने डाला है प्याज, और प्याज डालने के बाद इसे आपको लगातार चलाते हुए जाना है और प्याज और करेले साथ साथ में भूनने हैं। मैंने प्याज इसीलिए बाद में डाला ताकि ये प्याज बिल्कुल भी नहीं जले, ओवर बिल्कुल भी नहीं जलेंगे और अच्छी तरह से दोनों में घुल मिल के पक जाएँगे। तो अब करेले और प्याज को अच्छी तरह से फिर से भून लेना है। दो से तीन मिनट इसे भूनेंगे ना तो बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँगे और प्याज बिल्कुल भी नहीं जलने वाले हैं। तो बिना मसाले के और बहुत ही कम समय में तैयार होने वाली आज मैं करेले की भुजिया की रेसिपी बनाई हूँ। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये हमें आप ज़रूर बताएँ और इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ गर्मा गर्म सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगती है। तब तक के लिए मिलते हैं एक और नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye.